नमस्कार दोस्तों, India strikes channel पर आपका स्वागत है। तो भारत और यूएसए के बीच में जो रिलेशंस हैं, जो टाइज हैं और हाल में दोनों कंट्रीज के बीच में जो गेम्स चल रही हैं उसको समझने के लिए हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे और साथ ही में उसी को समझने के लिए cricket का एग्जाम्पल भी लेंगे। तो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको इस प्रकार की खबरें मिलती रहें। तो आइए शुरू करते हैं। तो भारत और यूएसए के बीच में जो रिलेशंस हैं वो पहले से, जब से भारत आजाद हुआ है उसी समय से भारत और यूएसए के बीच में जो रिलेशंस हैं वो काफी ही ऊपर नीचे रहे हैं और उसमें ज्यादातर ये चीज स्पष्ट होकर आ रही है कि वो जब भी भारत पाकिस्तान का मैटर आता है तब वो पाकिस्तान की साइड लेता है और भारत को पीछे छोड़ देता है। उसी के ऊपर वो काफी लंबे समय से खेल रहा था और साथ ही में भारत में इंस्टेबिलिटी बनाए रखने के लिए वो अलग अलग हथकंडे अपना रहा हो ऐसा भी दिखाई पड़ रहा था। इसके लिए कई सारी अलग अलग स्ट्रेटेजीज उन लोगों ने अपनाई, जिसमें पाकिस्तान का यूज करके एक K2 agenda चलाया, यानी कि कश्मीर और khalistan का एजेंडा चलाया, जिसमें बीच के कुछ समय में khalistan का एजेंडा जरूर चला, लेकिन ये जो एक कश्मीर का एजेंडा है वो कॉन्स्टेंटली चलते आ रहा है और उसमें पाकिस्तान में ट्रेन होकर आतंकवादियों को भारत में jammu kashmir में भेजा जा रहा है, जिस तरह से खबरें आ रही हैं। और रिसेंट में ये जो हमले हैं वो काफी फ्रीक्वेंट हो गए हैं, जिसके चलते पूरे देश में से कई सारे लोग आवाज उठा रहे हैं। उसके ऊपर हमने आपके साथ चर्चा की थी और भारत सरकार के ऊपर जो सवाल उठाए जा रहे हैं, भारतीय सेना के ऊपर जिस प्रकार से सवाल उठाए जा रहे हैं, भारत की इंटेलिजेंस एजेंसीज के ऊपर जिस तरह से सवाल उठाए जा रहे हैं, उसके बारे में हमने आप लोगों से एक वीडियो में चर्चा की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, आप जाकर जरूर देखिएगा। इस वीडियो के बाद इस वीडियो में हम पर्टिकुलर बात करेंगे भारत और यूएस के बीच में जो अलग अलग गेम्स चल रहे हैं उसके बारे में, और उसमें भी खास करके यूएसए किस तरह से भारत के साथ गेम खेल रहा है अलग अलग एस्पेक्ट्स में, उसके ऊपर नजर डालेंगे। इसके लिए अगर cricket का सिनेरियो ले तो let's imagine a scenario where Virat Kohli is playing, वो हाल में बैटिंग कर रहे हैं और वो काफी ही अग्रेसिवली और काफी ही अच्छा खेल रहे हैं। पिछले 3, 4, 5 ओवर में उन्होंने कई सारे रन बनाए हैं। ऑन एन एवरेज अलग अलग ओवरों में 7 से 12 के बीच में हर एक ओवर में उन्होंने रन मारे हैं। तो उसी के चलते सामने वाली जो टीम है उसने बॉलिंग लाइन चेंज करते हुए एक एक्सपीरियंस प्लेयर को, एक एक्सपीरियंस बॉलर को बॉलिंग दी है, जिसका नाम है josh hazlewood. अब josh hazlewood जो है वो काफी एक्सपीरियंस भी है और साथ ही में उनके पास टेक्निक भी है, तो उसी के ऊपर चलते हुए वो काफी ही सोच समझकर बॉलिंग करते हैं। पहला जो बॉल डाला जाता है वो शुरुआत ऑफ स्टंप के ऊपर डाला जाता है, इस तरह से ताकि virat kohli ऑफ साइड पर खेलकर 2 रन निकाल सके। फील्ड प्लेसिंग भी उस तरह से की गई होती है। बाद में जो दूसरा बॉल डाला जाता है वो थोड़ा सा ऑफ स्टंप के बाहर की साइड डाला जाता है ताकि virat kohli को थोड़ा सा रूम मिल सके और वो बाहर निकल उसको ऑफ साइड पर खेल सके, जिससे वो सीधा एक सिक्स जड़ देते हैं। इन सभी के बीच स्टेडियम में एक बहुत ही एक्साइटिंग माहौल बन जाता है और india india के नारे, कोहली कोहली के नारे लगने लगते हैं पूरे स्टेडियम में और साथ ही में जो virat kohli का कॉन्फिडेंस है वो और भी बढ़ जाता है। बाद में तीसरी बॉल करते हैं josh hazlewood, जिसको शॉर्ट लेंथ पर पिच किया जाता है और उसको थोड़ा सा ऑफ स्टंप के बाहर बॉल किया जाता है, जिसको virat kohli तुरंत ही जज करके ऑफ साइड के बाहर लॉन्ग ऑन के ऊपर सीधा एक छक्का मार देते हैं। तो इस प्रकार से 3 बॉल काफी रन बना लिए होते हैं और पूरा जो स्टेडियम है वो एकदम एक्सटेटिक हो जाता है। कोहली के नाम के नारे लगते हैं पूरे स्टेडियम में और virat kohli का भी जो कॉन्फिडेंस है वो काफी ही हाई हो जाता है। इसी के सामने जो josh hazlewood है, जो बॉलर है, वो थोड़े से डिसअपॉइंटेड दिखते हैं और बाद में वो घूमकर रन अप की ओर निकल जाते हैं। बाद में डालते हैं वो चौथा बॉल। चौथा बॉल जो होता है एक परफेक्ट यॉर्कर। ऐसा यॉर्कर उसको किसी भी अलग तरीके से खेलने की अगर कोशिश करे विराट तो वो वहां पर क्लीन बोल्ड हो जाए। कुछ इसी प्रकार से हाल में भारत के साथ यूएसए खेल खेल रहा हो, इसी प्रकार की बॉलिंग कर रहा हो, ऐसा दिखाई पड़ता है। अब यहां पर आप virat kohli की जगह पर आपके किसी और फेवरेट प्लेयर को ले सकते हैं, लेकिन जो अल्टीमेटली बात है वो ये है कि भारत जो है वो हाल में virat kohli की जगह पर है, वो काफी ही अच्छे से और काफी ही अग्रेसिव geopolitics में अपने खेल खेल रहा है। दोनों ही तरफ काफी ही एक्सपीरियंस प्लेयर्स हैं, लेकिन इस तरफ का जो प्लेयर है, जो भारत है, वो काफी ही अच्छे से अभी बैटिंग कर रहा है, वो काफी ही अच्छे से जियोपॉलिटिकल गेम खेल रहा है। उसको एरिक गारसेटी, जेक सलेवन, इनके जैसे लोगों के द्वारा जो बॉल डालकर एक लॉफ्टेड, एक इजी बॉल दिया जा रहा है, उसके ऊपर भारत बहुत ही अच्छे से छक्के चौके मार रहा है। साथ ही कुछ ऐसी बॉल्स भी थोड़ी बहुत की जा रही, जैसे कि पंजाब में khalistan का मुद्दा, जैसे कि कश्मीर में जो आतंकवाद बढ़ा है वो वाला मुद्दा, जिसको भी काउंटर करने के लिए, काफी ही अच्छे से काउंटर करने के लिए भारत और भारतीय सेना दोनों ही समर्थ हैं और वो लोग कर भी रहे हैं। लेकिन एक ऐसा मुद्दा है, एक ऐसा परफेक्ट यॉर्कर है जिसको तैयार किया जा रहा है, जिसके ऊपर ज्यादातर मेन स्ट्रीम मीडिया की भी नजर नहीं जा रही।
इस पर्टिकुलर मुद्दे के ऊपर, इस पर्टिकुलर बॉल के ऊपर हमने कई सारे वीडियोस बनाए हैं। ये जो पर्टिकुलर बॉल है वो परफेक्ट यॉर्कर हमारे हिसाब से हो सकता है यूएस डीप स्टेट के द्वारा या फिर सीक्रेट सोसाइटी के द्वारा या फिर इल्यूमिनाटी के द्वारा, जो भी आप कह लें उन लोगों के द्वारा ये एक परफेक्ट यॉर्कर हो सकता है जो हाल में मणिपुर, myanmar और बांग्लादेश में चल रहा है वो। अब इसके ऊपर हमने कई सारे वीडियोस बनाए हैं। शेख हसीना ने भी जो स्टेटमेंट्स दिए थे उसके ऊपर भी हमने दो अलग अलग वीडियोस बनाए हैं। कुकी इंसर्जेंसी को लेकर जो मणिपुर में माहौल बना है उसके ऊपर भी हमने वीडियोस बनाए हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो जाकर जरूर देखें ताकि आपको पता लगे कि किस तरह कुकीलैंड का नाम लेकर अमेरिका और कुछ western powers Indian Ocean region में अपना आधिपत्य स्थापित करने की एक अलग देश बनाने की मांग कर रहे हैं, एक अलग देश बनाने की ट्राई कर रहे हैं, जिससे वो लोग बे ऑफ बंगाल में और इंडियन ओशन में अपनी प्रेजेंस प्रूव कर सकते। जिस तरह से इंडिपेंडेंस के पहले भारत और पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे और पाकिस्तान में यूएस जाकर हाल में बैठ गया है काफी लंबे समय, उसी प्रकार, ठीक उसी प्रकार ये जो पर्टिकुलर क्रिश्चियन नेशन कह लीजिए या फिर कुकीलैंड कह लीजिए या फिर कोई और नाम ले लीजिए, वहां पर यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज और खास करके ये जो सीक्रेट सोसाइटी है वो वहां पर अपनी प्रेजेंस जमाना चाहती है और वहां पर ऐसी इंस्टॉलमेंट करना चाहती है जिससे वो इस पूरे रीजन में जहां पर एक तरफ बांग्लादेश और भारत तो दूसरी तरफ myanmar, चाइना, इस पूरे एरिया को वो अपने ऑब्जर्वेशन में रख सके, इस पूरे एरिया में वो अपना सिक्का चला सके। उसी के चलते हमने आगे के वीडियो में भी आपको बताया था कि ये जो पूरा प्लान है, ये जो पूरी स्ट्रेटेजी है, उसके लिए वो लोग पॉलिटिकली और एनजीओ के जरिए ऑलरेडी एक्टिविटीज कर रहे हैं। साथ ही में जो मीडिया हाउसेज है उसका उपयोग करके वो लोग ये नैरेटिव चला रहे हैं कि myanmar में सिविल वॉर चल रहा है और साथ ही में मणिपुर में भी सिविल वॉर चल रहा है, जबकि हकीकत यह है कि मणिपुर में जो इश्यूज हो रहे हैं वो ओरिजिनली स्टार्ट हुए थे ड्रग्स के पॉपी कल्टीवेशन के नाम पर और बाद में वो कुकी इंसर्जेंसी की वजह से बढ़ गए हैं। वही कुकी इंसर्जेंट जो myanmar के चिन स्टेट में ट्रेन होते हैं और बाद में सोफिस्टिकेटेड वेपन्स लेकर, जैसे कि असॉल्ट राइफल्स लेकर, जैसे कि एलएमजीज, मशीन गन्स लेकर, जैसे कि हैंड ग्रेनेड्स लेकर भारत में घुस जाते हैं और मणिपुर अपना आतंक फैलाते हैं। उसके ऊपर एनआईए और अन्य जो भी एजेंसीज हैं वो कॉन्स्टेंटली क्रैकडाउन कर रही हैं। साथ ही में जो indian army है, आसाम राइफल्स है, वे लोग भी वहां पर ऑपरेशनल है और वे लोग भी इन लोगों के सामने काउंटर कर रहे हैं। लेकिन इन लोगों के पास कुछ ऐसी चीजें रिसेंटली देखने को मिले हैं, उसमें भी खास करके कल, जिसमें ये स्पष्ट हो जाता है कि यूएस इन कुकी militants सिर्फ फाइनेंशियली या मीडिया बैकअप देकर सपोर्ट नहीं प्रोवाइड कर रहा, बल्कि संभवतः उन लोगों को मिलिट्री ट्रेनिंग भी दे रहा है। अब ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, तो कल हमारे पास एक ऐसा वीडियो आया जहां पर यह स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ रहा है कि कुकी मिलिटेंट्स के साथ कुछ यूएस एक्स मरीन सोल्जर्स दिखाई पड़ रहे थे, पार्शियली अपने यूनिफॉर्म्स में, और उनका जो बॉडी लैंग्वेज था, जिस तरह से वो कुकी मिलिटेंट्स और ये एक्स मरीन्स दोनों कम्युनिकेट कर रहे थे, उससे ये स्पष्ट दिखाई पड़ रहा था कि ये जो यूएस मरीन्स हैं, एक्स मरीन्स हैं, वे लोग वहां पर घूमने नहीं गए हैं, वे लोग वहां पर किसी मकसद से गए हैं और ऑलरेडी कुछ समय से वहां पर रह रहे हैं। जिस तरह की उन लोगों के बीच में बॉडी लैंग्वेज है, जिस तरह का हैंडशेक किया जा रहा है, जिस तरह की कम्युनिकेशन एक्सचेंज की जा रही है, उसके हिसाब से देखिए वो वीडियो। तो जैसा कि आपने देखा, ये जो यूएस एक्स मरीन्स हैं, जो कि यूएस नेवी के one of the best soldiers माने जाते हैं, one of the best commandos माने जाते हैं, उन लोगों की उपस्थिति myanmar में देखने को मिली है, और वो भी उस जगह पर जहां से भारत में कुकी मिलिटेंट्स इंसर्जेंसी करते हैं, घुसपैठ करते हैं। तो इसी के चलते हम लोग ये बात स्पष्ट रूप से कह सकते हैं कि यूएसए सिर्फ फाइनेंशियली या मीडिया के द्वारा ही नहीं, बल्कि मिलिट्री क्लास ट्रेनिंग देकर और साथ ही में संभवतः वेपन्स देकर, मिलिट्री ग्रेड वेपन्स देकर इन कुकी मिलिटेंट्स को तैयार कर रहा है भारत के लोगों और भारत की सरकार और भारत की आर्मी के सामने लड़ने के लिए। तो अगर इस प्रकार से ट्रेनिंग दी गई है इन मिलिटेंट्स को, तो उनके सामने लड़ने के लिए जो फोर्सेस चाहिए होती हैं वो एवरेज फोर्सेस सफिशिएंट नहीं है संभवतः। इसीलिए भारत में मणिपुर में इन मिलिटेंट्स के अगेंस्ट में जो ऑपरेशंस चल रहे हैं उसमें उतनी तेजी से कंट्रोल नहीं आ पा रहा है जितनी तेजी से ये लोग jammu kashmir में या पंजाब में कंट्रोल कर लेते हैं। ये एक बहुत ही चिंताजनक बात है और ये उसी लाइन पर चल रही है जिस लाइन पर हम लोग आपको काफी लंबे समय से कह रहे थे कुकी लैंड के बारे में, और साथ ही में जिस तरह से शेख हसीना ने बांग्लादेश के बारे में भी कहा था, उसी लाइन पर ये पूरा वाकया दिखाई पड़ रहा है। तो आने वाले समय में हम लोगों को देखना होगा कि क्या भारत सरकार, भारतीय सेना इसको लेकर चौकन्नी हो जाती है और इंटरनेशनल स्टेज पर यूएसए ऊपर इसके सामने सवाल उठाती है या नहीं, और साथ ही में ये जो कुकी घुसपैठिए हैं, जो मिलिटेंट्स हैं, उनके सामने किस तरह से एक्शंस लिए जाते हैं। ये भारत की अखंडता का सवाल है, ये भारत एकता का सवाल। इसके लिए सरकार किसी की भी हो, सवाल सभी से पूछे।
आपको क्या लगता है ये पूरा वीडियो देखकर, हमारी जो बात है वो सुनकर, ये हमें कमेंट में जरूर बताएं। ये जो कुकी इंसर्जेंसी है और मणिपुर वाला मैटर है उसके रिलेटेड ये भी हमें कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी ऐसी खबरें मिलती रहें जो आपको मेन स्ट्रीम मीडिया कहीं पर भी दिखाई नहीं देगी। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए जय हिंद, हर हर महादेव।